नमस्कार साथियों आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है गलेक्सिस कोचिंग पॉइंट पर और डेली आपकी जो करंट अफेर की लाइव क्लास होती है उसके अंदर हम इन डिटेल जितने भी हमारे जो करंट अफेर्स होते हैं उसको देखते हैं करंट अफेर्स के साथ-साथ उनके पीछे की जो स्टैटिक जी की है उसको भी हम वहाँ पे कवर करते हैं यह उसी की एक फास्ट टेक क्लास है इसके अंदर हम मात्र कोश्चन और उनकी आंसर देखते हैं यदि आप इसी का in detail discussion देखना चाहते हैं तो आप live section के उपर जाके जो आज की करंट अफेर्स है उससे देख सकते हैं इसी के साथ-साथ आज का जो हमारा session है इसको हम बिना किसी delay के शुरू कर लेते हैं सबसे पहला जो question आपके सामने वो ये है हाल ही में BIMSTACK के महा सचीव के रूप में किसे न्युक्त किया गया है तो वो हैं इंद्रमणी पांडे BIMSTACK का headquarter किदर है ये आपको मुझे बताना है अगला है देश का पहला नो सेना शौरिया संग्राले किस राज्या में बनाया जाएगा तो ये मनाया जाएगा उत्तर परदेश के अंदर अगला है चोथे एश्याई पैरा खेलों में भारती आथलीट सुमित अंतिलने किस खेल के अंदर सुरन पतक जीता है तो वो है Javelin Thro इसी के साथ साथ आपको मुझे बताना है कि सबसे पहले Asian Games कहां पे हुए थे अगला है परतेक वर्ष विश्व पोलियो दिवस कब मनाया जाता है तो ये मनाया जाता है कब ये मना जाता है 24 अक्टूबर को और किसलिए क्योंकि John Stock जिनोंने पोलियो की सबसे पहली वैक्सीन मनाई थी उसी दिन इनका बड़्डे था तो इसी के साथ साथ आपको ये बताना है ये तो मैंने बता दिया कि सबसे पहली वैक्सीन किसने मनाई थी ये बताना है सबसे पहली इसी के साथ साथ मैंने आप सभी को बताया था कि भारती अवायू सेना के अंदर सबसे पहली जो महिला एर मार्शल थी वो कौन थी वो थी पद्मा बंदोपाद्याई आपको यह बताना है साधना सक्साना नायर के बारे में भी एक चीज बताई थी कि यह सबसे पहली क्या है यह आपको मुझे बताना है अगला है 37 राष्ट्रे खेलों के अंदर कहां आयोजित किया गया है तो इन्हें किया गया गया गोवा के अंदर अब इसी के साथ साथ आपको यह बताना है कि सबसे पहले जो खेल थे वो किस वर्ष में शुरू हुए और इसी के साथ साथ इस ब चक्रवाद तूफान जिसका नाम है हामून इसको किस देश के दोरा नाम दिया गया है तो यह दिया गया है इइडान के दौरा और यह क्या है इंडिया और बंगलादेश दोनों को affect करेगा बंगाल की खाड़ी में बनेगा आपको मुझे बताना है साइकलों जो बिप्र ज यह होती है आप उनको जोइन कर सकते हैं इसी के साथ साथ आज का जो हमारा सेशन है इसको करते हैं यहीं एंड और अब आप सभी से मुलाकात होगी अगले लाइव सेशन में